नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जो HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये हम डिस्कस करेंगे ताकि आपके आने वाले एग्जाम जो हैं वो उनमें आपको हेल्प मिल सके। आपको पता है पेपर वन में जो है वो HP GK जो है वो तीस नंबर की पूछी जाएगी और पेपर वन के अलावा संभावना है कि पेपर टू में भी जो है वो HP GK को हो सकता है इंक्लूड कर लिया जाए, जहां पर सब्जेक्ट का जो है वो ज़्यादा सिलेबस ना हो तो वहाँ पर डेफिनेटली HIMACHAL GK आपसे पूछी जा सकती है। तो पेपर वन पेपर टू के लिए HIMACHAL GK जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, हर एक एग्जाम में डेफिनेटली आपकी ये हेल्प करेगी। सबसे पहला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं यहाँ पर, बोलते हैं Himachal first Vande Bharat train run between. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH की जो पहली वंदे भारत ट्रेन जो था वो चली थी वो किससे किसके बीच में चली थी। अगर हम बात करते हैं कि HIMACHAL PRADESH में भी क्या कोई वंदे भारत ट्रेन जो है वो चली है, तो आपका आंसर होगा कि जी हाँ, हिमाचल में भी जो है वो वंदे भारत ट्रेन जो है वो चली है। इसका उद्घाटन या फिर इसकी लॉन्चिंग जो था वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा जो था वो की गई थी। और कहाँ से लेकर कहाँ तक ये चली, ये ऊना से जो था वो स्टार्ट करी गई और ऊना से दिल्ली तक जो था ये चलेगी। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अब ये जो आपकी वंदे भारत ट्रेन चली, पहले तो ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यू कॉन्सेप्ट है और दूसरा इसलिए इंपॉर्टेंट है हिमाचल में चली। पूरा जानिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो था वो वंदे भारत ट्रेन जो था वो ऊना से जो था वो फ्लैग्ड ऑफ की थी, यानी कि ऊना से इसको हरी झंडी दिखाई थी। और ये first high speed luxury train थी हिमाचल की, पहली ये high speed luxury train Himachal की थी। ये हंड्रेड किलोमीटर पर आवर्स को जो है वो फिफ्टी टू सेकेंड्स में जो है वो कवर करेगी, एक्सेलरेट करेगी। और ये इंट्रोडक्शन जो है वो ट्रेन का यहाँ से क्या होगा, टूरिज्म को बढ़ावा मिल जाएगा और यात्री जो है वो थोड़ा कंफर्ट जोन में जो है वो एक स्थान से दूसरे स्थान तक जा पाएंगे। अब पूरे इंडिया की अगर हम बात करते हैं तो ये चौथे नंबर की वंदे भारत ट्रेन जो था थी और HIMACHAL PRADESH की ये पहले नंबर की वंदे भारत ट्रेन थी। वंदे भारत ट्रेन का जो कॉन्सेप्ट था वो पंद्रह फरवरी दो हज़ार उन्नीस को जो था ये आया था। सबसे पहली ट्रेन जो था वो इस दिन चली थी, ये आपने ध्यान रख लेना है। चलो ये तो हो गया बिल्कुल ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट और बेसिक बेसिक सी जानकारी। HIMACHAL PRADESH में रेलवे लाइन का क्या सिचुएशन है या फिर किस तरह से HIMACHAL PRADESH में कहाँ कहाँ पर रेलवे लाइन चलती हैं, क्या क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बेसिक क्वेश्चन हम जल्दी से रिवाइज करते हैं। जो कांगड़ा से शिमला रेलवे लाइन है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वहाँ से क्वेश्चन मुख्यतः रूप से बन जाता है। और ये रेलवे लाइन जो है आपने ध्यान रखना है कि ये यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में भी जो है वो इसको शामिल किया जा चुका है। अब यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में इसको शामिल किया जा चुका है तो ये कितने किलोमीटर लंबी रेल है और कब इसको शामिल किया गया था। छियानवे किलोमीटर ये, ये जो है वो लंबी है और यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में इसको दो हज़ार आठ में जो था वो शामिल किया गया था। एक Pathankot Joginder Nagar narrow narrow gauge railway line है जो एक सौ तेरह किलोमीटर लंबी है। नंगल ऊना चरारू हो गया जो तैंतीस किलोमीटर लंबी है। और जो भानुपल्ली बिलासपुर ये रेलवे लाइन बन रही है अभी, जब ये बन जाएगी तब ये चर्चा पर चर्चा में आएगी, तब हम इसको डेफिनेटली डिस्कस करेंगे।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं from which river flowing through Himachal Pradesh does Tajewala headworks which is main source of water supply to Delhi get water. तो बोलते हैं कि ताजेवाला ताजेवाला हेडवर्क्स जो दिल्ली को जलापूर्ति का मुख्य स्रोत है वो HIMACHAL PRADESH की जो है बहने वाली कौन सी नदी से पानी प्राप्त करता है। अब देखो जो दिल्ली के लिए पानी का मुख्य स्रोत है वो HIMACHAL PRADESH से, से बहने वाली जो यमुना नदी है ना, वहाँ से मुख्य स्रोत इसका डिराइव होता है। ऑप्शन डी सही आंसर है। इसका नाम ताजेवाला हेडवर्क्स है, ये आपने ध्यान रखना है। अब यमुना नदी की अगर हम बात करते हैं तो आपका कॉन्सेप्ट यहाँ से बिल्कुल क्लियर होगा पहले से ही कि यमुना नदी HIMACHAL PRADESH में पाँच नदियाँ बहती हैं, यमुना भी जो है वो उनमें से एक नदी है। और यमुना नदी जो है वो इसका वैदिक नाम क्या है, यमुना नदी का वैदिक नाम जो है वो कालिंदी है। यमुना नदी जो है वो HIMACHAL PRADESH में उत्तराखंड से ये निकलती है तो HIMACHAL PRADESH में जो है खांदर खादर मांझी नामक स्थान पर एंटर करती है और HIMACHAL PRADESH को जो है वो ताजेवाला नामक स्थान पर छोड़ देती है और हरियाणा में एंटर कर जाती है। दिल्ली, दिल्ली जो है वो यमुना नदी के किनारे ही स्थित है, तो दिल्ली को जो है वो ऑब्वियस सी बात है यही नदी जो है वो मुख्य मुख्य रूप से पानी प्रोवाइड करवाएगी। इसकी जो सहायक नदियां हिमाचल में हैं उनमें टोंस आता है, पब्बर आता है, गिरी आता है, आंध्रा आता है और बाट आ जाता है, ये आपने ध्यान रखना है। और बाकी जो नदियां हैं जिनमें ब्यास, चिनाब, रावी, सतलुज आ जाता है, उनके वैदिक नाम जान लीजिए। ब्यास का वैदिक नाम अर्जिक्या है, चिनाब का वैदिक नाम अस्किनी है, रावी का वैदिक नाम पुरुषानी है और सतलुज का वैदिक नाम सतुद्री है। इनके वैदिक नाम आपको पता चल गए, बस इतना काफ़ी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगले क्वेश्चन में बोलते क्या पूछा जाता है, बोलते हैं which mountain peak is rising north of the Sutlej river opposite to Shipki La pass. तो बोलते हैं कि शिपकिला दर्रे के सामने और सतलुज होगा यहाँ पर, सतलुज नदी के ऊपर में कौन सी पर्वत चोटी जो है वो उभर रही है। अब देखो एक पर्वत चोटी हिमाचल की ऐसी है जो सतलुज नदी के सामने, सतलुज नदी के ऊपर वाले हिस्से में है और शिपकिला दर्रे के बिल्कुल सामने है। ये दर्रा, ये जो चोटी है ये कौन सी चोटी है, ये HIMACHAL PRADESH की लियो पारग्युल चोटी है। ऑप्शन सी जो है वो सही आंसर। ये सारे के सारे नए क्वेश्चन है और अभी आपको लग रहा होगा कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं भी हो सकते, परंतु ये सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं वो Himachal Pradesh public service commission के स्टैंडर्ड के हैं, सारे के सारे क्वेश्चन। अब देखो Himachal Pradesh public service commission paper conduct करवाएगा तो डेफिनेटली इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर आपको बिल्कुल ही ट्रेडिशनल और पहले के क्वेश्चन जो है वो रिवाइज करने हैं तो आप एच पी एस एस सी की जो हमने पुरानी सीरीज़ है हमारी उनको आप देख सकते हैं, वहाँ से आपके बिल्कुल बेसिक क्लियर हो जाएंगे। अब बात करते हैं शिपकिला दर्रे की और इस लियो पारगिल चोटी की। ये जो लियो पारगिल चोटी है ये डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में जो है वो पड़ती है। कहाँ पर पड़ती है? डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में जो है वो पड़ती है। इसकी हाइट अप्रॉक्सीमेटली आपको याद रखनी है कहीं पर, क्योंकि वेरी करती रहती है, कहीं पर कुछ और लिखी है, कहीं पर कुछ और मिल जाएगी। तो six thousand seven hundred ninety one ये जो है वो इसकी हाइट है, ये मीटर्स में इसकी हाइट है, ये आपने ध्यान रखना है। अभी देखो चूड़धार कहाँ पर स्थित है, चूड़धार जो है वो सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में जो है वो स्थित है। परांगला पीक है, परांगला पीक कहाँ पर स्थित है?
तो परागला पीक जो है ये कुल्लू में जो है वो स्थित है, ये कुल्लू में स्थित है, ये किन्नौर में स्थित है और एक सिरमौर में स्थित है। इन जो इन इंपॉर्टेंट पीक्स के बारे में हो गया। और अब मैं अगर आपसे सिपकी सिपकिला दर्रे के बारे में पूछ लूँ तो ये दर्रे के बारे में शायद एकदम से आपको याद ना आए। चलो जल्दी से मैं आपको रिवाइज करवाता हूँ। सतलुज नदी का नाम सुना है तो सतलुज नदी जो है वो मानसरोवर झील के पास जो है वो कैलाश पर्वत के समीप जो है वो रक्सताल झील से जो है वो निकलती है। यहाँ से तो ये निकल जाती है, जब ये हिमाचल में एंटर करती है तो ये सिपकी दर्रे के पास जो है वो HIMACHAL PRADESH में एंटर करती है और सिपकी से थोड़ा सा नीचे पहुँचते ही ये जो है वो स्पीति नदी के साथ जो है वो मिल जाती है या फिर स्पीति नदी जो है वो इसमें मिल जाती है। फिर ये हिमाचल के अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से होकर जो है वो बहती है। तो ये बेसिक चीज़ें आपको जो है वो सतलुज नदी के बारे में ध्यान रखनी है। ये बेसिक चीज़ें जो हैं वो आपको लियो पार्ग्यूल और HIMACHAL PRADESH की अन्य चोटियों के बारे में ध्यान होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं from where the coin that bear five symbols on one side weighing 54 grains were discovered. तो बोलते हैं कि 54 ग्रेन वजनी एक तरफ पाँच प्रतीकों वाले सिक्के कहाँ से मिले थे? तो सिक्के मिले थे देखो HIMACHAL PRADESH के किसी स्थान से जिन जिनमें पाँच तरह के सिंबल जो था वो बने हुए थे, फाइव सिंबल बने हुए थे और उनका जो वजन था, वेट था उनका, वो था 54 ग्रेन। तो ये सिक्के कहाँ से मिले थे? ये सिक्के जो था वो अर्की से मिले थे। ऑप्शन बी जो है वो अर्की सही आंसर आ जाएगा। अर्की कहाँ पर पड़ता है? अर्की डिस्ट्रिक्ट सोलन में जो है वो पड़ता है। डिस्ट्रिक्ट सोलन की विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी भी है अर्की, ये भी आपने ध्यान रखना है। और जब भी हम सिक्कों की बात करते हैं तो आपने ध्यान रखना है कि HIMACHAL PRADESH में अलग अलग जनपद हुए, ट्राइब्स आई, इनके अलग अलग सिक्के उनके प्रमाण जो है वो देखने को मिले। जैसे कि औदम्बराज आए तो औदम्बरों के सिक्के जो था वो देखने को मिले। इनके कॉइन्स पर जो था वो ब्राह्मी और खरोष्ठी भाषा जो था वो मेंशन की हुई थी। इनके जो सिक्के थे उनके ऊपर जो था वो नंदी की आकृति जो था वो बनी हुई थी और औदम्बरों के सिक्कों के ऊपर जो था वो त्रिशूल की आकृति भी जो था वो बनी हुई थी। और आपने साथ में ध्यान रखना है कि ये सिक्के जो था वो कॉपर और कॉपर और सिल्वर के जो था वो देखने को मिले। ये आपने औदम्बरों के सिक्के के बारे में ध्यान रखना है कि इस तरह से इनके सिक्के मिले। और दूसरी तरफ अगर हम बात करते हैं कुलिंदास के, कुनिंद जो थे उनके भी सिक्के देखने को मिलते हैं। तो कुनिंद जो है वो प्रेजेंट टाइम में कनैत के नाम से जाने जाते हैं और इनके सिक्के जो था वो अम्बाला, सहारनपुर इन क्षेत्रों में जो है वो देखने को मिले। इनके सिक्कों सिक्कों की सिक्कों के ऊपर जो था वो प्राकृतिक भाषा जो था वो लिखी हुई थी, खुदी हुई थी। खरोष्ठी भाषा में भी कुछ मिले, ब्राह्मी भाषा में भी कुछ मिले और सिल्वर और कॉपर के सिल्वर और कॉपर के मुख्य रूप से इनके ये सिक्के हुए। तो इनके सिक्के में ध्यान रखना है। हाँ, औदम्बरों के बारे में एक बात बताने से रह गई, वो ये है कि इनके सिक्के कहाँ कहाँ पर मिले। तो हिमाचल में इनके सिक्के ज्वालामुखी में देखने को मिले, अदरवाइज इनके सिक्के पठानकोट, होशियारपुर में भी देखने को जो था वो मिले थे।
तो ये आपने इंपॉर्टेंट जान लिया किस किस के बारे में, औदम्बरों के सिक्के के बारे में, कुनिंदास के सिक्के के बारे में, और जो अर्की में सिक्के मिले थे, जो डिस्ट्रिक्ट सोलन में पड़ता है अर्की, वो किस तरह के सिक्के थे, उनके ऊपर पाँच तरह के सिंबल जो था वो बने हुए थे। 54 ग्रेन्स के ये सिक्के थे, ये डिस्कवर यहाँ पर हुए थे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं Sunehri Devi freedom fighter related to which of the following district of Himachal Pradesh. तो बोलते हैं कि सुनहरी देवी हो गया, ये HIMACHAL PRADESH के जो है वो किस जिले से जो है वो संबंध रखती हैं, ये फ्रीडम फाइटर थी। अगर हम सुनहरी देवी की बात करते हैं तो देखो सुनहरी देवी जो है वो संबंध रखती हैं डिस्ट्रिक्ट सिरमौर से, ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर है। अब सुनहरी देवी का नाम जो है वो आ रहा है स्ट्रगल में, फ्रीडम मूवमेंट में, तो किस तरह से किस आंदोलन में जो था वो इनकी भागीदारी जो था वो रही थी, वो भी तो पता होना चाहिए। तो पझौता आंदोलन आपने सुना है 1942 का, जो कि पझौता मूवमेंट जो था वो क्विट इंडिया मूवमेंट की एक एक्सटेंशन थी HIMACHAL PRADESH में, ये कहिए। ये पूरी तरह से जो था वो एग्री एग्रेरियन जो था वो एक जो आंदोलन था, या कृषक आप इसको आंदोलन कह सकते हैं। इसमें जो लोगों से कर लिया जाता था, मनमाना कर लिया जाता था, उनके अगेंस्ट जो था वो ये किया गया था। इस मूवमेंट के जो मुख्य लीडर थे उसमें सुनहरी देवी जो था वो मुख्य रूप से आती थी। इसके अलावा लक्ष्मी सिंह, वैद सूरत सिंह, मियाँ चूचू और बस्ती राम पहाड़ी हो गया, आत्मा देवी हो गया, दयाराम, सीताराम, ये सारे जो था वो मुख्य रूप से आते थे। ऑब्जेक्टिव क्या थे ये पझौता आंदोलन के? तो इसके ऑब्जेक्टिव ये थे कि जो मनमाने टैक्स लिए जाते हैं, कुछ टैक्स जानवरों के ऊपर टैक्स लगा दिया गया, उस तरह के टैक्स जो है वो बंद किए जाएं। और दूसरा इसका ये था कि जो करप्ट एम्प्लॉय हैं स्टेट में या फिर राज्यों में या फिर रियासतों में, उन एम्प्लॉयज़ को जो है वो रिमूव किया जाए, वहाँ से हटाया जाए। खासकर वज़ीर जो होते थे वो थोड़ा सा गड़बड़ी जो था वो करते थे। और दूसरी ओर इसमें कहा गया कि जो क्रॉप की ट्रेडिंग है उसको इनक्रीज़ किया जाए ताकि किसानों की आय जो है वो बढ़ सके, उनको जो है उनकी फसल का मुआवजा मिल सके। और ब्रिटिश रूल जो है वो उसको उन्होंने बिल्कुल जो है वो नकारना चाहा कि ब्रिटिश रूल के प्रति जीरो टॉलरेंस पॉलिसी लेकर जो है वो आई आया जाए। और उन्होंने ये भी कहा कि एक स्टेबलाइज्ड इलेक्टेड बॉडी होनी चाहिए सिरमौर में, जिसके साथ ये लोग अपनी शिकायतें जो हैं वो रख सकें। और 1942 में जब ये आंदोलन हुआ था तो उस टाइम यहाँ के राजा कौन हुआ करते थे? तो राजा राजेंद्र प्रकाश जो था वो यहाँ के राजा हुआ करते थे। ये सारे क्वेश्चंस आप इनके बारे में ध्यान रख लें। अगला क्वेश्चन देखिए, बोलते हैं who was the commander of Mughal army which ruled Kangra in 1620। तो बोलते हैं कि 1620 में कांगड़ा पर शासन करने वाली मुगल सेना का सेनापति कौन था? एच एस में ये क्वेश्चन जो था वो पूछा जा चुका है, ये आपने ध्यान रखना है, रिपीटेड क्वेश्चन है। अब बोलते हैं कि 1620 में कांगड़ा पर जो शासन करने वाली मुगल सेना थी उसके जो सेनापति थे वो नवाब अली खान थे। ऑप्शन डी जो है वो सही आंसर हो जाएगा।
नवाब अली खान इसके जो था वो नेतृत्व करने वाले हो गए। बलोखरा सीरीज से हमने कल कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट जो था वो कवर कर लिया था सारा। अब देखो जहांगीर जो था वो सफल रहा था, जिसने किसी ना किसी तरह से जो था वो कांगड़ा किले को अपने अधीन कर लिया था। अब कांगड़ा किले को अपने अधीन कर लिया था तो गवर्नर नवाब अली खान को बनाया गया था, ये आपने ध्यान रखना है। और कांगड़ा किले के लास्ट मुगल गवर्नर कौन थे, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। तो कांगड़ा किले की जब भी बात की जाए और पूछा जाए कि लास्ट मुगल गवर्नर इसके कौन थे, तो आपका आंसर होना चाहिए नवाब सैफ अली खान। नवाब सैफ अली खान का नाम जो है वो आपको एकदम टिप्स पर याद होना चाहिए कि ये कांगड़ा किले के अंतिम जो था वो मुगल गवर्नर थे। और जहांगीर के कार्यकाल के दौरान घटना हुई तो जहांगीर ने क्या किया, सिक्सटीन ट्वेंटी ट्वेंटी, सिक्सटीन ट्वेंटी टू में, 1622 में जो था वो कांगड़ा को विजिट करना भी चाहा। तो वो अपनी पत्नी नूरजहां के साथ जो था वो यहाँ आया था। अब नूरजहां के साथ आया था तो ये धमेरी से होता हुआ जो था वो आया था। धमेरी के राजा उस टाइम जगत, जगत चंद हुआ, जगत सिंह हुआ करते थे, तो उन्होंने जो था वो धमेरी का नाम जो था वो नूरजहां के नाम पर जो था वो नूरपुर रख दिया था। नूरपुर जो था वो उसको कहा जाने लगा। ये आपने ध्यान रखना है। और यहाँ से आपने साथ में ध्यान रखना है कि धमेरी रियासत जो है उसी का प्राचीन नाम नूरपुर है, या फिर नूरपुर का प्राचीन नाम धमेरी है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोलते हैं, बोलते हैं the name Reckong Peo is derived from. तो रिकांगपियो नाम आपने सुना है, रिकांगपियो नाम बोलते हैं ये कहाँ से लिया गया है। रिकांगपियो जो है वो किन्नौर का हेडक्वार्टर है, डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में जो है वो पड़ता है। ये आपको पहला पता होना चाहिए क्वेश्चन कि रिकांगपियो कहाँ पर पड़ता है, डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में पड़ता है। रिकांगपियो का नाम जो है वो तिब्बतियन प्रीचर से लिया गया है, ऑप्शन सी सही आंसर है। अब देखो रिकांगपियो, रिकांगपियो में आपने ध्यान रखना है कि कई बार पीओ लिखा जाता है, सिर्फ और सिर्फ पीओ लिख दिया जाएगा और कंफ्यूज हो जाएंगे कि ये पीओ कहाँ पर पड़ता है। तो रिकांगपियो को ही जो है वो पीओ कहकर भी कई बार जो है वो संबोधित कर देते हैं या लिख देते हैं इसको पीओ भी। अब देखो किन्नौर की थोड़ी सी हिस्ट्री अगर हम जानते हैं तो किन्नौर जो है वो बुशहर का एक हिस्सा जो है वो रहा है। किन्नौर का जो माना जाता है कि किस तरह से इसकी उत्पत्ति हुई, तो किन्नौर की उत्पत्ति आदिम जाति से जो है वो मानी जाती है कि आदिम जाति में दैविक लीला से जो था वो इसकी उत्पत्ति जो था वो हुई थी। अमरकोश ग्रंथ में जो है वो किन्नर जाति का वर्णन भी जो है वो किया गया है। किन्नर मतलब किम प्लस नर, किस तरह के नर हैं, ये इसका मतलब होता है। और पांडवों ने जब बारहवास का वनवास जो था वो भुगता था तो बारहवास के बारह वर्ष के वनवास के दौरान उन्होंने बहुत सारा समय जो है वो किन्नौर में बिताया था। कालिदास ने अपनी पुस्तक कुमार संभवम में जो है वो किन्नरों का वर्णन भी जो है वो किया है। और आपको पता होना चाहिए किन्नर किन किन्नौर वर्ड किन्नर से ही जो है वो डिराइव किया जाता है। और किन्नौर में जो है आपने ध्यान रखना है सातवीं से दसवीं सदी के बीच में जो था वो तिब्बत के गुगे थे, उनका साम्राज्य जो था वो यहाँ पर था और उन्हीं के प्रभाव में जो है वो बौद्ध धर्म और भोटी भाषा जो था वो यहाँ पर फली फूली।
किन्नौर का हिस्सा रहा, किन्नौर जो है वो बुशहर का हिस्सा रहा, तो बुशहर की हिस्ट्री में ही जो है वो ज़्यादा देखने को मिलता है। इंडिविजुअली इसकी ज़्यादा हिस्ट्री जो है वो नहीं मिलती है। जो थोड़ा बहुत था याद रखने के लिए ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वो हमने जान लिया। बाकी जो एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाते हैं वो उसके फेयर, फेस्टिवल, ये सारी चीज़ें पूछी जाती हैं, वो हम बाद में कभी डिस्कस कर लेंगे। दूसरा, किन्नौर एक अलग ज़िले के रूप में बना था। जब हिमाचल का 1948 में गठन हुआ था तो सिर्फ चार ज़िले हुआ करते थे। पाँचवें जम, पाँचवें नंबर का जिला बिलासपुर बना था और छठे नंबर का जिला जो था वो कौन बना था? ये किन्नौर बना था। और ये कब जिला बना था? 1960 में, 1960 में जो था वो एक जिला बनकर सामने आया था और छठे नंबर का जिला जो था वो हिमाचल प्रदेश का बना था। ये आप ज़रूर ध्यान यहाँ से रख लेना। आगे बोलते हैं क्वेश्चन है, बोलते हैं which of the following statement correct about Beti Hai Anmol Yojana. तो बोलते हैं कि बेटी है अनमोल योजना के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। पहले कथन में बोलते हैं under this scheme post birth grant of rupees twenty one thousand is provided for two girls per family for those belonging to BPL family. तो बोलते हैं कि इस योजना के तहत बीपीएल परिवार से संबंधित दो लड़कियों के के लिए जो है वो प्रति परिवार पर, पर, प्रति परिवार जो है वो दो लड़कियों के लिए इक्कीस हज़ार का जो है वो पोस्ट जन्म अनुदान जो है वो दिया जाता है। मतलब इक्कीस इक्कीस हज़ार की सहायता दी जाएगी। दूसरी स्टेटमेंट में बोलते हैं बोलते हैं कि इस स्कीम का मुख्य उद्देश्य है कि दो बच्चों के लिए प्रति बच्चा प्रति वर्ष जो है वो छः छः हज़ार रुपये दिया जाए। सिर्फ दो बच्चों तक दिया जाएगा और छः छः हज़ार दिया जाएगा। दोनों स्टेटमेंट्स की बात करते हैं तो अगर आपने योजनाएँ नहीं पढ़ी हैं ना आज तक, तो योजनाओं को पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। फिर से कह देता हूँ कि public service commission exam conduct करवा रहा है तो संभावना है कि यही क्वेश्चन जो है वो इसी तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहली स्टेटमेंट सही है, दूसरी स्टेटमेंट गलत है। दूसरी स्टेटमेंट तो इससे लिंक करती ही नहीं है। अब डिटेल से जान लेते हैं पहले, तब आपको समझ आएगा। ये जो स्कीम है ना बेटी बेटी है अनमोल योजना, इस योजना के तहत जो है वो पोस्ट बर्थ ग्रांट एड जो है वो दी जाती है, सहायता दी जाती है इक्कीस हज़ार रुपये की, और दो लड़कियों अगर होती हैं तो दो लड़कियों तक ही दी जाती है पर फैमिली, उससे ज़्यादा नहीं दी जाती है। और दी भी किसको जाएगी? बीपीएल फैमिलीज, जो बिलो पॉवर्टी लाइन फैमिलीज होंगी उन्हीं को दी जाएंगी। इसमें स्कॉलरशिप का प्रोविज़न भी रखा गया है। स्कॉलरशिप इसमें इसमें जो है वो 450 से 5000 रुपये तक का दिया जाता है, जो गर्ल बारह आठ दो हज़ार इक्कीस से पहले पैदा हुई हैं उनको। और पहली क्लास से लेकर ग्रेजुएशन क्लास तक जो है या फिर ग्रेजुएशन लेवल तक जो है वो पोस्ट बर्थ ग्रांट जो है वो बारह हज़ार रुपया जो है वो रखी गई है। ये आपने ध्यान रखना है। तो ये पोस्ट बर्थ ग्रांट वैसे इक्कीस हज़ार है अप टू टू गर्ल्स, और first class to twelfth graduation up to first to up to graduation बारह हज़ार है। और तीसरा आपने ध्यान रखना है कि स्कॉलरशिप यहाँ पर चार सौ पचास रुपये से पाँच हज़ार रुपये तक रखा गया है अगर कोई गर्ल बारह आठ दो हज़ार इक्कीस से पहले जो है वो पैदा हुई है। बस इतना काफ़ी है। अगले क्वेश्चन में बोलते हैं बोलते हैं गाछी पटकू लाचू आर टाइप ऑफ, तो गाछी पटकू लच्चू जो है वो किसके प्रकार हैं? ये ड्रेसेस हैं HIMACHAL PRADESH की, ऑप्शन बी सही आंसर है। HIMACHAL PRADESH के कुल्लू कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में जो है मुख्य रूप से ये पोशाक जो है वो पहनी जाती है। तो ये जो है महिलाओं के द्वारा जो है वो पहने जाने वाली ड्रेसेस हैं। ड्रेसेस के बारे में आप इतना ही याद रखें यहाँ से, गाछी पटकू और लाचू। ऑर्नामेंट भी ऑप्शन में दिया गया है, तो जो मुख्य रूप से गहने ज्वेलरी HIMACHAL PRADESH की होती है उसमें किस तरह की ज्वेलरी होती है ज़्यादातर आपको पता होगी, जैसे कि पजेब हो गया, पजेब के अलावा झुमका हो गया, जो चिड़ी हो गया, चक हो गया, लौंग हो गया, इस तरह की चीज़ें जो है वो ज्वेलरी में जो है वो इस्तेमाल महिलाओं के द्वारा जो है वो आमतौर पर की जाती हैं। और अगर बर्थ कस्टम की और हम मैरिज कस्टम की बात करते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रिवेल्ड है HIMACHAL PRADESH में, ट्राइब वाइज जो है वो प्रिवेल्ड है, उनको हम अलग वीडियो में डिस्कस किसी दिन करेंगे। अगला क्वेश्चन देखिए क्या बोलते हैं यहाँ पर, बोलते हैं at which place in district Bilaspur AIIMS situated. तो बोलते हैं कि बिलासपुर में जो है वो एम्स कहाँ पर स्थित है। पहले तो AIIMS A double I M S होता है, ए I am S नहीं होता, यहाँ पर थोड़ा सा गलत जो है वो टाइप भी हो गया है, ए डबल I am S होता है। अब बोलते हैं ना कि एम्स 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 हिमा, HIMACHAL PRADESH में एक एम्स खुल गया है, ठीक है, अच्छी बात है खुल गया है, बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में खुल गया है, इतना भी पता है। दो क्वेश्चन यहाँ से बहुत कम लोगों को पता होंगे कि बिलासपुर में कहाँ पर खुला है, एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और दूसरा क्वेश्चन ये है कि एम्स का पूरा नाम जो है वो क्या है। पहले तो बात करते हैं कि बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में जो है ये कहाँ पर जो है वो खुला है। तो बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में जो है ये बिलासपुर के कोठीपुरा में जो है ये खुला है, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है, कोठीपुरा में खुला है। और दूसरा एम्स की पूरा नाम जो है वो क्या है, तो एम्स का पूरा नाम है All India Institute of Medical Science. All India Institute of Medical Science जो है वो इसका पूरा नाम है। एम्स का पूरा नाम पता चल गया, कोठीपुरा में स्थित है ये भी पता चल गया, कोठीपुरा डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में पड़ता है ये भी पता चल गया। अब यहाँ से आप क्या क्या ध्यान रख सकते हैं, यहाँ से आपने ये ध्यान रखना है कि बंदला ऑप्शन में दिया गया है, तो बंदला क्या है, बंदला धार है, डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में पड़ती है। बंदला में भी ये कॉलेज है, यहाँ पर हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज है, हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज है यहाँ पर जो एग्जाम में पूछा जाता है। तो हाइड्रो इंजीनियरिंग कॉलेज जब पूछा जाए कि कहाँ पर स्थित है तो आपका आंसर फटाफट से होगा कि ये जो है वो डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में जो है वो स्थित है, बिलासपुर के बंदला में जो है ये स्थित है। गिरिराज पत्रिका अगर आपने देखी होगी तो गिरिराज पत्रिका हम, में हमने क्या पढ़ा था कि फोर लेन जो कीर्तपुर मनाली फोर लेन है वो कितने डिस्ट्रिक्ट से होकर गुजरेगा, तो वो तीन डिस्ट्रिक्ट से होकर गुजरेगा। सबसे पहला डिस्ट्रिक्ट कौन था, सबसे पहला डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर ही था, और दूसरा डिस्ट्रिक्ट था आपका मंडी, तीसरा डिस्ट्रिक्ट था आपका कुल्लू। तो ये तीन डिस्ट्रिक्ट भी ध्यान रखने हैं।
अब देखो, पूछने को तो बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं HIMACHAL PRADESH में, कुछ भी इंस्टीट्यूट कहीं से भी उठाकर पूछ सकते हैं, परंतु जो इम्पोर्टेंट वन इंस्टीट्यूट है मेडिकल फील्ड से जुड़े हुए उनको हम रिवाइज कर लेते हैं। जैसे कि PGI satellite centre, PGI satellite centre जो है वो कहाँ पर खुलने जा रहा है? वो खुलने जा रहा है ऊना में। ऊना में जो है वो ड्रग पार्क की बात भी हुई है कि ड्रग पार्क भी ऊना में पड़े बनेगा। और Indira Gandhi government medical college कहाँ पर स्थित है? शिमला में जो है वो स्थित है। Doctor Rajendra Prasad government medical college कहाँ पर स्थित है? ये टांडा डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में जो है वो स्थित है। और डॉक्टर यशवंत सिंह परमार जो गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है वो कहाँ पर स्थित है? वो नाहन डिस्ट्रिक्ट सिरमौर में स्थित है। Pandit Jawaharlal Nehru government medical college कहाँ पर स्थित है? डिस्ट्रिक्ट चंबा में जो है वो स्थित है। Doctor Radhakrishnan government medical college कहाँ पर स्थित है? ये हमीरपुर में स्थित है। और Lal Bahadur Shastri government medical college कहाँ पर स्थित है? ये मंडी में स्थित है। और जो Atal medical and research university है वो कहाँ पर स्थित है? तो Atal medical and research university जो है वो मंडी में स्थित है। तो वो मंडी की आपने ध्यान रखनी है। ये मेडिकल से जुड़ी हुई आपकी फील्ड हो गई, इनको आप ज़रूर ध्यान रखें। अब ये क्वेश्चन देख लीजिए, लास्ट टाइम हमने मिशन एलाइड में ही डिस्कस किया था। TELEGRAM पर भी जो है वो क्यूज़ की फॉर्म में प्रैक्टिस आप कर चुके हैं। इसको बोलते हैं कर्नल शेरजंग नेशनल पार्क जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो Karnal Sherjang national park is situated in which district of HIMACHAL PRADESH। ठीक है, आपको पता होगा कि कहाँ पर स्थित है, परंतु इसके बारे में जितना डिटेल में आपको पता होगा ना उसको एक बार रिवाइज कर लेना, बता देना, ताकि एग्जाम में आपको दिक्कत ना हो याद रखने में, कोई भी सिर्फ नाम ही याद ना रहे और भी चीज़ें इसके बारे में ध्यान रहे। मिशन एलाइड में लास्ट टाइम हमने बड़े डिटेल से इसको डिस्कस कर रखा है। तो TELEGRAM पर जुड़ जाएं अगर अभी तक नहीं जुड़े हैं। TELEGRAM पर जुड़ने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one इस तरह से सर्च करना, TELEGRAM चैनल जो है वो मिल जाएगा। TELEGRAM पर जुड़ जाइए, आने वाले एग्जाम्स में डेफिनेटली हेल्प मिलेगी, जैसे कि पहले भी मिलती रही। So that's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.